जय हिंद दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स ऑब्जेक्टिव में आपका स्वागत है। क्वेश्चन यह है three sec inverse one by x minus sine inverse four x cube minus three x बराबर वाट, इसका क्या मान होगा दोस्तों? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना है दोस्तों। तो देखिए सर्वप्रथम हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, three sec inverse one by x को अगर हम कॉस में बदलें तो इस प्रकार लिख सकते हैं, cos inverse one by x बटे में था, इसको पलट के लिख सकते हैं तो हो जाएगा सेक बन जाएगा कॉस, ठीक है। Sec inverse one by x को हम लिख सकते हैं कॉस इनवर्स एक्स। अब माइनस साइन इनवर्स, इसमें भी आप माइनस कॉमन ले लीजिए तो क्या लिखिएगा, three x minus four x cube. ध्यान से देखिएगा दोस्तों, आज जितने भी हम ऑब्जेक्टिव बताएंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, आप उसे जरूर लिख लें, बहुत ही फायदेमंद होगा। थ्री कॉस इनवर्स एक्स और ये साइन इनवर्स है, ये हुआ माइनस एक्स। दोस्तों आप लोग को फॉर्मूला याद होगा, बच्चा क्लास में पढ़े होंगे, मतलब शुरुआती दौर में साइन इनवर्स माइनस एक्स होता है माइनस साइन इनवर्स एक्स, तो साइन इनवर्स ये माइनस ये हुआ थीटा की जगह यानी एक्स, तो साइन इनवर्स माइनस एक्स क्या हो जाएगा, तो ये माइनस बाहर जा करके इस माइनस से लड़ाई कर लेगा, यानी माइनस माइनस कर दिया plus sine inverse three x minus four x cube. दोस्तों एक और बात जो कि आपको सुंदर लगेगा, देखिए थ्री साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला अगर याद है तो बढ़िया बात, नहीं याद है तो याद कर लीजिएगा। थ्री साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला होता है sine inverse three x minus four x cube, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर sine inverse three x minus four x cube है, इसको हटा करके हम थ्री साइन इनवर्स एक्स दे सकते हैं। तो देखिए कितना टेक्निकल क्वेश्चन है, थ्री कॉस इनवर्स एक्स प्लस इसको हटा करके हम लिख सकते हैं थ्री साइन इनवर्स एक्स। लिखते जाइएगा तभी समझ में आएगा, ठीक है। दोनों में थ्री कॉमन ले लीजिए, कॉमन लीजिए cos inverse x plus sine inverse x. बहुत दिन से आप लोग को मैथमेटिक्स का ऑब्जेक्टिव नहीं दिए थे, इसीलिए आज सोचे मैथमेटिक्स का ऑब्जेक्टिव ही आपको बढ़िया से देते हैं। कल फिर फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव आपको मिलेगा, ध्यान से देखना है दोस्तों, हर चीज़ तो इंपॉर्टेंट है ही। थ्री दोस्तों इसका तो आप लोग को फॉर्मूला सबको जी पर याद होगा कि sine inverse x plus cos inverse x क्या होता है, तो सबको याद है क्या होता है, तो पाई बाय टू होता है, यानी नब्बे डिग्री होता है। Sine inverse x plus cos inverse x क्या होता है, पाई बाय टू होता है। इसको हटाकर हम क्या लिख दिए, पाई बाय टू, यानी इसका सही आंसर हो गया three pi by two, three से गुना आ जाएगा three pi by two answer हो गया। ठीक है दोस्तों, इसको फिर एक बार समझा देते हैं, हमारा आदत तो बड़ा ख़राब है, हम एक बार में तो आपको छोड़ेंगे नहीं, दोबारा समझाते हैं। देखिए three sec inverse one by x घटा साइन इनवर्स चार एक्स क्यूब घटा थ्री एक्स था, ये तो कुछ होना है, हम तो आपको समझा रहे थे। इसका मान निकालना है, ऑब्जेक्टिव में पूछा है, देखिए सब्जेक्टिव वाला बड़े लगाना पड़ता है। तो three sec inverse one by x को हम लिख सकते हैं कॉस इनवर्स एक्स, क्योंकि सेक को अगर कॉस में बदलेंगे तो नीचे वाला ऊपर और ऊपर वाला नीचे हो जाएगा, तो एक्स बटा वन that is x घटा साइन इनवर्स माइनस कॉमन लीजिए, माइनस कॉमन लीजिएगा तो ये आगे और ये पीछे हो जाएगा, इस प्रकार से लिख सकते हैं। और साइन इनवर्स माइनस है, ये हुआ थीटा, तो साइन इनवर्स माइनस थीटा क्या आता है, माइनस साइन इनवर्स थीटा, यानी ये माइनस बाहर निकल गया, माइनस माइनस हो गया प्लस, और साइन इनवर्स जो अंदर में बचल था उसको लिख दिए। दोस्तों ये फॉर्मूला आपको दिमाग में रखना पड़ेगा कि आप थ्री साइन इनवर्स एक्स क्या होता है, sine inverse three x minus four x cube. तो sine inverse three x minus four x cube को हटा करके हम थ्री साइन इनवर्स एक्स दे सकते हैं। इसके बदला हम थ्री साइन इनवर्स एक्स दे दिए, दोनों हम थ्री कॉमन ले लिए, बचा क्या cos inverse x plus sine inverse x, और cos inverse x plus sine inverse x का मान पाई बाय टू, तो हो गया थ्री पाई बाय टू। ठीक है, इसका सही आंसर हो गया थ्री पाई बाय टू। आपको ऑब्जेक्टिव बन पूछेगा तो ऐसे बना, थ्री पाई बाय टू बनाकर टिक मार देना, सब्जेक्टिव में पूछेगा तो इस प्रकार से बना देना। ठीक है, किसी भी प्रकार से पूछेगा बना करके आप जवाब दे दीजिएगा। ठीक है, इसे लिख लिए। क्वेश्चन नंबर दो आते हैं, सुंदर सा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों कॉट इनवर्स माइनस एक्स, ये दो हज़ार अठारह में कंपार्टमेंटल में पूछा है, लेकिन कुछ में तो पूछा है, ऐसा तो नहीं है जो कंपार्टमेंटल में पूछता वो आपको एनुअल में नहीं पूछता, ऐसा लिखा कहीं पर नहीं है, पूछ भी सकता है, लेकिन प्रैक्टिस करने में कोनो टका तो नहीं लगता है, इसलिए प्रैक्टिस कर लीजिए। देखिए दोस्तों कॉट इनवर्स माइनस एक्स का जो है फॉर्मूला, देखिए गणित मतलब फॉर्मूला, फॉर्मूला जितना स्ट्रांग उतना ऑब्जेक्टिव बढ़िया। तो कॉट इनवर्स माइनस एक्स का फॉर्मूला आप लोग कसम खा लीजिए कि हमको याद रखना है। ठीक है, कॉट इनवर्स एक्स का रहे, साइन इनवर्स, देखिए हम आपको लिख देते हैं यहाँ पर, और आप लोग गारंटी आप लोग को याद करना है, आप प्रोमिस हमसे कीजिए। ठीक है, साइन इनवर्स माइनस एक्स होता है minus sine inverse x, sine minus नहीं पचा पाता, उल्टी कर दिया, देखिए माइनस साइन इनवर्स एक्स, और कॉस इनवर्स माइनस एक्स अगर रहेगा, कॉस इनवर्स माइनस एक्स, तो ये हो जाएगा पाई घटा कॉस इनवर्स एक्स, पाई घटा कॉस इनवर्स एक्स। अगर टेन इनवर्स माइनस एक्स रहे तो, टेन इनवर्स माइनस एक्स रहे तो माइनस टेन इनवर्स एक्स, समझे बात। और कॉट इनवर्स माइनस एक्स रहे तो होगा पाई घटा कॉट इनवर्स एक्स। यहाँ पर देखिए पूछ रहा है कॉट इनवर्स माइनस एक्स, तो क्या लिखेंगे, पाई घटा कॉट इनवर्स एक्स। ठीक है, इसी प्रकार से अगर आपको ये लिख लिख लीजिएगा जरूर दोस्तों, sine inverse minus x minus sine inverse x, cos inverse minus x pi घटा cos inverse x, tan inverse minus x तो माइनस टेन इनवर्स एक्स, और कॉट इनवर्स माइनस एक्स तो पाई घटा कॉट इनवर्स एक्स। इसी पर होता है सेक आ कोसेक, वो लिख देते हैं मन में दुख उसको हो जाएगा। सेक इनवर्स माइनस एक्स तो लिखेंगे पाई घटा sec inverse x. Sec inverse minus x क्या होता है, पाई घटा सेक इनवर्स एक्स, समझे। आ कॉसेक इनवर्स अगर माइनस एक्स रहे तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स। बस ये छह फॉर्मूला आपको अगर दिमाग में रहेगा तो बहुतों ऑब्जेक्टिव आप आसानी से बना सकते हैं। Sine inverse minus x minus sine inverse x, cos inverse minus x pi घटा cos inverse x, tan inverse minus x minus tan inverse x, cot inverse minus x pi घटा cot inverse x, sec inverse minus x pi घटा सेक इनवर्स एक्स, और कॉसेक इनवर्स माइनस एक्स तो माइनस कॉसेक इनवर्स। यानी आपको साइन टेन और कॉसेक माइनस को नहीं पचा पाता बेचारा, देखिए बाहर निकाल देता है। और कॉस सेक और कॉट माइनस जब बाहर निकालता है तो पाई घटा करके लिखना पड़ता है। बस इतना दिमाग में रखिए, बस तुरंत दिमाग में आपको बैठ जाएगा। और दो गो तीन गो और मंत्र है दिमाग में रखिएगा। पहला मंत्र, अरे काहे उड़ी आता है तू रे, थोड़ा सा तुम शांत रहो ना रे, है हवा लगाना नहीं चाहता है तू। देखिए एक तो और फार्मूला है sine inverse x plus cos inverse x. दोस्तों sine inverse x plus cos inverse x आपको याद है पाई बाई टू होता है, अभी थोड़ा देर पहले हम बोले थे। और दूसरा बात अगर ये से भी पूछ देता है sec inverse x plus cosec inverse x, sec inverse x plus cosec inverse x ये भी होता है पाई बाई टू, समझे। मतलब ऑब्जेक्टिव वो है, ये सब ऑब्जेक्टिव में काम दे देता है। अब फार्मूला फार्मूला है ये है। और तीसरा है tan inverse x plus cot inverse x, ये भी होता है पाई बाई टू, यानी नब्बे डिग्री वाला हिसाब किताब तीनों में है। अगर पूछेंगे sine inverse x plus cos inverse x क्या होता है तो बोलिएगा पाई बाई टू। कहिएगा sec inverse x plus cosec inverse x क्या होता है फिर भी बोलिएगा पाई बाई टू। और कहिएगा tan inverse x plus cot inverse x क्या होता है वो भी होता है पाई बाई टू। ठीक है, आप कसम खा के पढ़िए गणित को जो है चिथड़ा कर देंगे। देखिए हम आपके साथ हैं, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। देखिए क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव ही दो ये नंबर हुआ, लेकिन ये ऑब्जेक्टिव कितना हो गया, इतना प्रकार से पूछ सकता है, आप आराम से धड़ल्ला बना सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, तीसरा नंबर है, लेकिन बहुत गया ढेरिक नंबर, ऑब्जेक्टिव होगा तो ढेरिक नंबर हो गया। तीसरा नंबर देखिए, देखिए क्वेश्चन कितना सुंदर संस्कारी क्वेश्चन है। कहता है कॉस इनवर्स माइनस एक बटा दो, कॉस इनवर्स माइनस एक बटा दो का मान निकालना है। दोस्तों ये सब तो क्या, ये कहिए झाल मुढ़ी वाला सवाल हो गया। <coughs> ध्यान से देखिएगा, कॉस इनवर्स माइनस एक बटा दो का मान निकालो तो पहले आपको यही मंत्र दिमाग में रखना पड़ेगा कि कॉस इनवर्स माइनस एक्स होता क्या है। कॉस इनवर्स माइनस एक्स होता है पाई घटा cos inverse x. Cos inverse minus x क्या होता है, पाई घटा कॉस इनवर्स एक्स। अब देखिए यहां पर है कॉस इनवर्स माइनस एक बटा दो, तो कॉस इनवर्स माइनस एक बटा दो को हम क्या लिखेंगे, पाई घटा cos inverse one by two. ये माइनस बाहर निकालेंगे तो पाई घटा लिखना पड़ेगा कि नहीं लिखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा दिस फॉर्मूला के अनुसार।
<coughs> अब देखिए पाई घटा कॉस कितना डिग्री वन बाय टू होता है, तो कॉस साठ डिग्री यानी पाई बाय थ्री जो होता है वो वन बाय टू होता है। पाई बाय थ्री लिख दीजिए। अब एक इसके नीचे में दीजिए, एक और तीन का लघुत्तम हो गया तीन, थ्री पाई घटा पाई हो गया आपको टू पाई बटे थ्री, ये आंसर हो गया। देखिए कितना हल्का क्वेश्चन था, कॉस इनवर्स माइनस एक बटा दो का मान निकालना था, आसानी से बन गया। इस पर एक सवाल और हमको मन होता है बना देने का, और आप लोग हमको बताइएगा, हम भूसगोल हैं। देखिए cos inverse minus root three by two का मान निकालना है, देखिए इसी पर बेस्ड है कि नहीं, सेम कहानी है। तो cos inverse minus root three by two है, इस माइनस को बाहर तो निकालना अनिवार्य है, तो कैसे निकलेगा, तो आप जानते हैं कॉस इनवर्स माइनस एक्स होता है पाई घटा कॉस इनवर्स एक्स जो है, यानी थीटा का स्थान पर जो है वो लिख देना है। माइनस को बाहर निकालेंगे तो पाई घटा करके लिखना पड़ेगा, किसमें, तो कॉस में, सेक में और कॉट में, तीन ठो दिमाग में रखिएगा, कॉस सेक और कॉट में जब भी माइनस बाहर निकालेंगे तो पाई घटा करके देना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, अब हम इसका जो है पाई घटा कॉस कितना degree root, root three by two होता है, आपको याद होगा कॉस जो है वो तीस डिग्री यानी पाई बाय सिक्स जो होता है, पाई बाय सिक्स मतलब तीस डिग्री, पाई मतलब होता है एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में छः से भागा दीजिए तीस, तो कॉस तीस डिग्री होता है कितना, रूट थ्री बाय टू। अब देखिए इसको झुमरी तलैया ले जाते हैं, एक छः का लघुत्तम छः, छः पाई घटा पाई बन गया ये five pi by six, five pi by six बन गया, समझे, कोनो परेशानी। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, पांचवा नंबर सवाल देखिए, टेन इनवर्स वन का मान निकालना। देखिए कितना सुंदर क्वेश्चन, इसमें तो माइनस टेनस का टेंशन नहीं है। अब आपको डायरेक्ट दिमाग में ये रखना पड़ेगा कि टेन इनवर्स एक्स का रेंज क्या होता है, और वो आपको होता है माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, ये ओपन इंटरवल मतलब sorry minus pi by two से pi by two, tan inverse one का रेंज होता है। अब आप दिमाग में रखिए कि यहाँ है वन, तो टेन कितना डिग्री वन होता है दोस्तों, तो आप तो खट से कहिएगा सर जी पैंतालीस डिग्री, टेन पैंतालीस डिग्री वन होता है, तो टेन इनवर्स वन हो गया पाई बाय फोर यानी पैंतालीस डिग्री, बस बन गया। यही बात अगर ऐसे पूछ देते कि टेन इनवर्स अब माइनस वन है, माइनस में है, अब अरे भाई कुछ हो न, टेन इनवर्स माइनस एक्स क्या होता है आपको मालूम है, टेन इनवर्स माइनस एक्स होता है minus tan inverse x, tan inverse minus x क्या होता है, माइनस टेन इनवर्स एक्स होता है, तो टेन इनवर्स माइनस वन क्या होगा, माइनस टेन इनवर्स वन, और टेन कितना डिग्री वन होता है बोलिए, तो टेन होता है आपको पैंतालीस डिग्री वन, तो ये माइनस तो आगे में ही है, बग, बगल में लगा दीजिए पाई बाय फोर, आंसर, समझे। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं सेवन।
देखिए दोस्तों सेवन नंबर क्वेश्चन कितना सुंदर क्वेश्चन है। देखिए टेन इनवर्स एक बटे दो आ प्लस टेन इनवर्स एक बटे चार, इसका मान निकालना है। टेन इनवर्स एक बटे दो आ प्लस टेन इनवर्स एक बटे चार का मान निकालना है। इसको हम जोड़ेंगे ऐसे थोड़े एक बटे दो एक बटे चार को भिन्न का जोड़ निकाल लीजिए, नहीं, इसका सूत्र होता है क्या, तो tan inverse x plus tan inverse y. अगर इस फॉर्म में रहेगा तो देखिए कैसे बनेगा। फॉर्म होगा tan inverse x plus tan inverse y, तो हम जोड़ेंगे tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई। यही तो सूत्र है, मंत्र है, जो कहिए यही तो लंका को ढाहेगा, ये लंका को देखिए कैसे ढहेगा। ये हुआ एक्स, ये हुआ वाई, तो जोड़िए टेन इनवर्स एक्स, एक्स मतलब वन बाय टू, और प्लस में वाई मतलब एक बटे चार, और बटे one minus x into y, समझे। अब देखिए कैसे इसको हम गर्दा उड़ा देते हैं। टेन इनवर्स और दो चार का लघुत्तम हो गया चार, और दुक्का दो को पढ़िए क्या बार में चार मिलता है, दो बार में तो भिन्न का जोड़ है, और जोड़ चार का चार एक, एक गुना एक एक बटे इधर देखिए इसका भी कर देते हैं, चार दूनी आठ, आठ घटा एक, समझे। अब जो है ना बस बन गया, ये समझिए। ये देखिए टेन इनवर्स दो एक तीन बटे चार गुना पलट जाएगा नहीं आठ बटे सात, काटने में लाज नहीं कीजिए। देखिए चार दूनी आठ ही कटा, अब नहीं कटेगा, तो टेन इनवर्स तीन दूनी छः बटे सात, आंसर हो गया। देखिए कितना आसानी से बन गया सवाल, लेकिन फार्मूला अगर नहीं याद रहता तब बनता तो E plus tan inverse x plus tan inverse y का फार्मूला आप लोग जी पर रखिएगा याद करके, tan inverse x plus tan inverse y, माने डेली सुबह में खाली पढ़ लीजिएगा ना हो, मुंह धो करके जिस प्रकार से आप लोग बरस जिबिया करते हैं ठीक उसी प्रकार से डेली फार्मूला पढ़ जाना है, और पढ़ करके एक बार दो बार, एक बार दिन में कभी फुर्सत मिले तो लिख लेना है। देखिए करके एक दिन देख कर लिखिएगा, दूसरा दिन देख कर लिखिएगा, तीसरा दिन कहिएगा सब ठीक, सब तो याद हो गया। अब एक बार प्रैक्टिस करके देखिए, नहीं होगा तो हमको कमेंट में कहिएगा सर जी हाँ सही है याद नहीं हुआ, लेकिन आपको तीन दिन कम से कम पढ़ना है और तीन दिन आपको लिखना है, बस इतने तो करना है काम।
तो टेन इनवर्स छः बटे सात हो गया। अब देखिए इसी पर एक और माइनस वाला फॉर्मूला लिख लीजिए। देखिए अगर मान लीजिए माइनस बीच में रहता तो tan inverse x minus tan inverse y, अगर इस टाइप में रहे बीच में माइनस तो फार्मूला क्या होता है, tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई। इस सूत्र पर आप जो है बस गर्दा उड़ा दीजिएगा, समझे। ये सब फार्मूला तो ब्रेन में रखना पड़ेगा हो, नहीं रखिएगा तो कैसे होगा। लोग कहेगा कि हे वो गणित जानते हैं, हैं? गणित तो कहेगा गणित जानते हैं तो फार्मूला बताइए, तब कहिएगा हे वो फार्मूला याद कहाँ है, तो, तो गलत लगता है ना हो, नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन की दुनिया में आते हैं। एक तो और जो है ना भुड़कुआ फार्मूला देखिए वो दिमाग में रखिएगा, बहुत बार ऑब्जेक्टिव में पूछ देता घुमा करके, और हे देखिए 2016 में पूछिए दिया है। देखिए सवाल ऐसा रहेगा, कहेगा टू टेन इनवर्स एक्स का फार्मूला बोलिए, तो टू टेन इनवर्स एक्स का ऐसे तीन गो फार्मूला होता है, साइनो के रूप में होता है, कॉसो के रूप में होता है और टेनो के रूप में होता है। तो हम तीनों आप लोग को लिख देते हैं, आप लोग को याद कर लेना है, याद हो जाएगा डेफिनेट अगर याद कीजिएगा तो दिल से। तो टू टेन इनवर्स एक्स का फार्मूला होता है साइन के रूप में, साइन इनवर्स टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। अगर साइन में पूछेगा तो यही लिख देना, साइन इनवर्स टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। अगर हमको कॉस में लिखना है तो cos inverse one minus x square बटे one plus x square cos में लिखना है। अगर हमको टेन में लिखना है तो टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर। देखिए तीनों formula two tan inverse x से का है। साइन में पूछेगा तो साइन इनवर्स टू एक्स बटे one plus x square, cos में पूछेगा तो cos inverse one minus x square बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, और टेन में पूछेगा तो टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर। आपको ये सब दिमाग में रखना, ये ऑब्जेक्टिव ये है और फॉर्मूला भी है, साथ में ऑब्जेक्टिव साथ में फॉर्मूला। बहुत बच्चा कमेंट में बोले थे कि सर जी ऑब्जेक्ट फॉर्मूला का वीडियो दीजिएगा, जरूर देंगे। यही हुआ फॉर्मूला का वीडियो, ये तो बताते जाते आप लोग को लिखते जाना और क्या। ऐसे स्पेशल खाली रट लिखाने वाला देंगे ना तो आप लोग कहिएगा सर जी मन आघा गया अब नहीं लिखेंगे। आई धीरे धीरे करके जो लिखिएगा तो मन धीरे धीरे करके क्या होगा, मन संतुष्ट हो जाएगा, समझे बात। धीरे धीरे करके लिखते जाना है और याद करते जाना है, ठीक है। अगला फॉर्मूला सॉरी अगला ऑब्जेक्टिव आते हैं दोस्तों। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव सुंदरे है ऑब्जेक्टिव, वो सुंदरे ऑब्जेक्टिव है। कहिएगा सर जी कहाँ कहाँ से आप लोग सुंदर सुंदर ऑब्जेक्टिव चुन करके ले आते हैं। देखिए सॉरी, देखिए कितना सुंदर फार्मूला है। देखिए अभी थोड़ा देर पहले हम आपको बतेबो किए थे। देखिए ये 2016 में एनुअल में पूछा, बताइए इतना हल्का पूछ देता है ना, अपना सबको लाज लगने लगता है। कॉस इनवर्स Minus one by root two, cos inverse minus one by root two का मान निकालना है, प्रिंसिपल वैल्यू। तो दोस्तों कुछ और न है इस सब चीज़ में, समझे बात, खाली दिमाग में ही रखना कैसे बनेगा। तो आपको तो हम मंत्र दिए हैं, क्या मंत्र दिए हैं? कॉस इनवर्स माइनस एक्स होता है पाई घटा cos inverse x. Cos inverse minus x क्या होता है? पाई घटा कॉस इनवर्स एक्स। तो इस हिसाब से अगर इसको तोड़ेंगे तो कॉस इनवर्स माइनस एक बटा रूट टू क्या लिखेंगे? पाई घटा cos inverse one by root two. देखिए कॉस इनवर्स माइनस एक्स रहेगा तो पाई घटा कॉस इनवर्स एक्स, और cos inverse minus one by root two रहेगा तो क्या लिखेंगे? तो पाई घटा cos inverse one by root two. बस अब तो आप कहिएगा सर जी तो आराम से बन जाएगा, ये भोला बाबा वाला का प्रसाद हो गया। तो देखिए पाई घटा आ कॉस कितना डिग्री वन बाय रूट टू होता है, तो कॉस पैंतालीस डिग्री यानी पाई बाय फोर जो होता है वो वन बाय रूट टू होता है। अब इसका लघुत्तम ले लीजिए, एक चार का लघुत्तम चार, चार पाई में से पाई निकालिए प्रेम से, तो हो जाएगा आपको थ्री पाई बटे फोर। ये आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आसानी से आप लोग को बना बन गया। ग्यारहवां नंबर आइए दोस्तों, बहुत ही सुंदर सुंदर क्वेश्चन है, आप इसे जरूर लिख लें तो आपको पूरा आनंद आएगा दोस्तों, पूरा, ठीक है। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन भी तो है, एक समझिए कि बुड़ले लिए क्वेश्चन है, समझे। आपको ऐसे दे दिया, देखिए आपको ऑप्शन हो इस बार देंगे और आप लोग को हम पूछेंगे इस बार सही आप लोग बोलिएगा। 2016 एनुअल में यो पूछ दिया, देखिए टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर, अब बराबर दे दिया। देखिए कितना उल्लू अपना सबको समझ रहा है, टेन इनवर्स टू एक्स बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर दे दिया। अभी थोड़ा देर पहले हम आपको फॉर्मूला ही लिखे हैं, पहला option two sine inverse x, दूसरा option two cos inverse x, तीसरा option two tan inverse x और चौथा ऑप्शन नन ऑफ these. दोस्तों इसमें कौन सा ऐसा होगा जिसके लिए ये फॉर्मूला पैदा होता है? और आप लोग को तो हम बता चुके हैं और आप लोग के माइंड में भी ये बात होगा, तो आप मथा को टटोलिए और कहिए कि क्या मान इसका होगा। दोस्तों टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर किसके बराबर होगा? सही बात सोचे आप, यही तीन नंबर होगा। टू टेन इनवर्स एक्स का तीन को फॉर्मूला भी थोड़ा देर पहले लिखे हैं।
अगर मान लीजिए हम कहेंगे साइन में लिखिए तो आप कहिएगा साइन इनवर्स और टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर देते। इस अगर हम कह देते कि हे हो बाबू टू टेन इनवर्स एक्स का साइन के रूप में क्या होता है, तो कहिएगा साइन इनवर्स टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। अगर यही बात हम पूछेंगे कॉस में क्या होता है, तो कहिएगा सर जी कॉस इनवर्स अब वन माइनस एक्स स्क्वायर बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, सही ये बात है। अगर हम पूछेंगे टेन में क्या होता है, तो कहिएगा सर जी नहीं जानते हैं, झूठो हमसे पूछते हैं, टेन इनवर्स और टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो दोस्तों ये सब एंटीबायोटिक फार्मूला है, समझे। कभी ये सब सवाल जो है फार्मूला दौड़ल खेलल आएगा, सर जी पूछ देंगे हो ये फार्मूला बोलिए, तो खट से याद रहेगा तब ना बोलिएगा। तो टू टेन इनवर्स एक्स का तीन गो formula, sine inverse two x बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो इस हिसाब से आप देखिए टू टेन इनवर्स एक्स का ही नहीं ये फार्मूला हुआ, टेन इनवर्स टू एक्स बटा one minus x square. Next आते हैं दोस्तों, नेक्स्ट सवाल है दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह अंदाज होगा ना, बारह ही दे देते हैं। तो सवाल है ये 2013 एनुअल में पूछा है, sine inverse sine two pi by three इसका मान ज्ञात करना। दोस्तों साइन इनवर्स का रेंज होता है माइनस पाई बाय टू से pi by two, close interval में होता है माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। आप लोग को तो याद ही है, समझे, इधर बच्चा वाला बात हुआ। तो sine inverse sine two pi by three है, इसका मान निकालना तो सर्वप्रथम इतना बड़ा इज्जत से थीटा मान लेते हैं इसको, फुल इज्जत देंगे इस सवाल को। अब ये साइन इनवर्स उठ के इधर आएगा तो क्या लिखिएगा, साइन थीटा बराबर sine two pi by three. Two pi by three मतलब एक सौ बीस हुआ, और हमको रेंज लाना है माइनस नब्बे और नब्बे तक लाना है, यानी माइनस नब्बे से लेकर नब्बे तक में इसको लाना है जबरदस्ती, चाहे जैसे आए ही। अब देखिए साइन थीटा तो लिख दिए, और sine two pi by three को हम ऐसे लिख सकते हैं साइन पाई घटा पाई बाय थ्री नहीं होगा। ये देखिए थ्री पाई, अब में से पाई जाएगा, अगर हम भिन्न का घटा निकाले तो एक तीन का लघुत्तम तीन, और थ्री पाई में से पाई निकालिएगा टू पाई बाय थ्री नहीं हो जाएगा। <laughs> तो इसीलिए इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन ये हमको फायदा दे दिया। ऐसा लिखने से ये एक फार्मूला बैठ गया। कौन फार्मूला पर, तो साइन पाई माइनस थीटा पर। और साइन पाई माइनस थीटा होता है sine theta, sine pi minus theta क्या होता है, साइन थीटा। तो उस हिसाब से इधर तो साइन थीटा बैठले है हो, आ इधर से साइन आ पाई या घटा ये हुआ थीटा, तो साइन पाई घटा थीटा क्या होगा, तो साइन थीटा की जगह जो है वही ना होगा।
अब बताइए साइन साइन मिला, थीटा का स्थान पर जो है वही न मान होगा, इसलिए थीटा बराबर पाई बाय थ्री। और थीटा माने किसको थे, तो यही इसी पूरे को थीटा माने थे। देखिए कहाँ से कहाँ चला गया, थीटा किसको माने थे, पूरे जो है हट्टा, ये हट्टा सवाल जो इसी तो थीटा माने थे, तो थीटा का मान हो गया पाई बाय थ्री, यानी इसका सही आंसर हो गया दोस्तों sine inverse sine two pi by three का मान हो गया पाई बाय थ्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह, देखिए ये वो बुधियार क्वेश्चन है। बुधियार इसलिए बोले कि ये वो क्वेश्चन पूछा है और क्वेश्चन जो है 2013 में पूछा। टेन इनवर्स रूट थ्री और घटा कॉट इनवर्स माइनस रूट थ्री, इसका मान हमको निकालना है और झट से निकालना है। तो सर्वप्रथम आप लोग तो बुधियार आदमी हैं, ये cot inverse cot inverse minus x के बारे में आप लोग को नॉलेज है कि कॉट इनवर्स माइनस एक्स होता है पाई घटा कॉट इनवर्स एक्स, पाई घटा कॉट इनवर्स एक्स। तो इस हिसाब से अगर आप इसको तोड़िएगा तो ये तो सरदार जैसा है वैसा लिख दीजिए, और घटा cot inverse minus root three को हम क्या लिखेंगे, तो इसके अनुसार से कॉट इनवर्स माइनस एक्स रहता तो पाई घटा कॉट इनवर्स एक्स, तो cot inverse minus root three रहेगा तो पाई घटा cot inverse root three. According to this formula, सूत्र से। अब देखिए टेन कितना डिग्री रूट थ्री, कहिएगा सर जी साठ डिग्री यानी पाई बाय थ्री, घटा पाई घटा कॉट कितना डिग्री रूट थ्री, कहिएगा तीस डिग्री यानी पाई बाय सिक्स। अब तो आप कहिएगा गिनगना देंगे हम, हे देखिए छः पाई में से एक पाई गया फाइव पाई बाय सिक्स, मीन का घटा किए डायरेक्ट छः पाई घटा पाई फाइव पाई बाय सिक्स। अब यहाँ पर इसको देखिए तुरंत बन जाएगा तीन छः का लघुत्तम छः, तीन दूना छः, टू पाई घटा फाइव पाई, बचा किया घट के तो बच गया minus three pi by six, और कट के तीन दूनी छः यानी माइनस पाई बाय टू, समझे। तो इस प्रकार से हम लोग जो है गर्दा उड़ा देंगे सवाल को। आप लोग खाली हमको साथ दीजिए ना, फॉर्मूला तो खाली याद कीजिए, उसके बाद देखिए गणित तो चकनाचूर हो जाएगा, समझे। क्वेश्चन नंबर चौदह आते हैं दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए कितना नुनुआगर क्वेश्चन है। देखिए सवाल है साइन इनवर्स और रूट थ्री बाय टू का मुख्य मान निकालना है, यानी प्रिंसिपल वैल्यू निकालना है। ये भी हल्के क्वेश्चन है। आप देखिए इसमें माइनस टेनस तो है नहीं, तो अच्छा इसको थोड़ा इज्जत देके बना देते, इतना बराबर थीटा लिखिए। सर्वप्रथम साइन इनवर्स का रेंज आपको याद रखना पड़ेगा। साइन इनवर्स जो है वो माइनस पाई बाय टू और पाई बाय टू, यानी माइनस पाई बाय टू से लेकर पाई बाय टू तक के मान को संतुष्ट करता है, इससे बाहर बेचारा जाना नहीं चाहता है। तो आप देखिए इतना बराबर थीटा माने इसको उठा के इधर लाइए, यानी साइन थीटा हो गया रूट थ्री बाय टू। और आपको इज्जत से पूछेंगे और आप लोग इज्जत से ही जवाब दीजिएगा, क्योंकि फार्मूला तो आपको याद है, अन्यथा नहीं कहिएगा कि सर जी नहीं जानते हैं, माथा कुरियाइएगा। तो साइन कितना degree root three by two होता है, तो कहिएगा सर जी साठ डिग्री हो, पाई बाय थ्री नहीं हो गया। और थीटा की जगह कौन बैठल है, इसलिए थीटा बराबर पाई बाय थ्री। इतना ओल झोल करने की जरूरत नहीं है, माइनस नहीं है तो डायरेक्ट डिग्री का मान बोल दीजिए बस, समझे। चलिए एक और देखिए सुंदर क्वेश्चन पंद्रह न, ये क्वेश्चन भी आपको जो है दो हज़ार पंद्रह में पूछ दिया। देखिए कितना बकलेल क्वेश्चन है। साइन इनवर्स एक्स बराबर, इसमें हम कुछ ऑप्शन दे देते हैं, नहीं तो कहिएगा सर जी कौन चीज़ लिखेंगे। ये पहला ऑप्शन है कॉट इनवर्स एक्स, दूसरा ऑप्शन है one by cot inverse x, बुड़लेल बना बना वाला ऑप्शन दिया देखिए। और तीसरा ऑप्शन है cosec inverse one by x, और चौथा है माइनस कॉट इनवर्स एक्स। और आप लोग तो बुधियार हैं, कैसे बुधियार है बताते हैं। देखिए अब जब ये पूछा है हमको और आप लोग जानबे करते हैं इसका आंसर ये होगा, तो हम इसको बढ़िया से जान जाते हैं। देखिए अगर कह देगा कि साइन इनवर्स एक्स किसके बराबर, तो कह दीजिएगा ये हो cosec inverse one by x के बराबर। और अगर पूछेगा कॉस इनवर्स एक्स किसके बराबर, तो कहिएगा sec inverse one by x के बराबर। और अगर पूछेगा कि टेन इनवर्स एक्स किसके बराबर, तो कह दीजिएगा cot inverse one by x के बराबर। ठीक है। और अगर यही बात उल्टा के पूछें, अगर हम पूछें कि कॉसेक इनवर्स एक्स किसके बराबर, तो आप कहिएगा sine inverse one by x के बराबर। और अगर हम पूछेंगे कि सेक इनवर्स एक्स किसके बराबर, तो आप कहिएगा cosec inverse one by x के बराबर। और अगर हम पूछ देंगे ए, क्या कहते हैं कॉट इनवर्स एक्स किसके बराबर, तो आप कहिएगा tan inverse one by x के बराबर। अरे सब फार्मूला तो त्रिकोणमिति और कैलकुलस सेम न है, बाकी किसी में फार्मूला उतना है। त्रिकोणमिति और कैलकुलस का फार्मूला दिमाग में बैठाइए, गणित का किंग कहलाइएगा, समझे, गणित का किंग कहलाइएगा। खाली त्रिकोणमिति या कैलकुलस का फार्मूला आप लोग को बिठाना है। तो sine inverse x cosec inverse one by x, cos inverse x sec inverse one by x, यानी बटे ये बटे में था इसको पलट दीजिए, पलट दीजिए तो कॉस बन गया सेक, साइन बन गया कोसेक, टेन बन गया कॉट, खेला खत्म है। और क्या चीज़ है, तो ये सबको दिमाग में रखने की चीज़ है प्रभु, इसे दिमाग में आप रखिए, आप दिमाग में रखिएगा तो बस बन बन कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए कितना सुंदर क्वेश्चन है। सोलह नंबर क्वेश्चन, और क्वेश्चन क्या है वो देखिए, साइन कोष्ठ में है sec inverse x plus cosec inverse x. देखिए कितना हल्का क्वेश्चन पूछ दिया, साइन कोष्ठ में दे दिया sec inverse x plus cosec inverse x का मान बताना है बराबर वाट। तो देखिए डराना नहीं है इस सवाल में, हमको पहले ये सोचना है कि ये उल्लू का मान क्या होता है, ठीक है, और आप लोग को भी मान याद है तो क्या कहिएगा कि सर जी सेक इनवर्स एक्स और प्लस कॉसेक इनवर्स एक्स इसका मान होता है पाई बाई टू, यानी नब्बे degree. Sec inverse x plus cosec inverse x क्या होता है तो पाई बाई टू, तो साइन ये दोनों हट्ठा कट्ठा को हटा के लिख देंगे पाई बाई टू, क्योंकि आप जानते हैं sec inverse x plus cosec inverse x होता है pi by two, sine inverse x plus cos inverse x होता है pi by two, tan inverse x plus cot inverse x होता है पाई बाई टू। तो इस दोनों को मिला के बन गया पाई बाई टू, तो लिख दिए पाई बाई टू। अब साइन पाई बाई टू का मान होता है एक, बस हो गया आंसर। साइन नब्बे का मान होता है ना एक, बन गया। सत्रह नंबर आइए, <clears throat> देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है tan inverse one one, tan inverse one plus sine inverse one by two plus cos inverse one by two का मान निकालना है। अब देखिए कितना सुंदर क्वेश्चन है बुरलेल बनाने के लिए लगल है इस question. Tan inverse one plus sine inverse one by two plus cos inverse one by two का मान निकालना है। दोस्तों आप लोग को फॉर्मूला याद है, टेन कितना डिग्री वन, तो आप कहिएगा पैंतालीस डिग्री यानी पाई बाय फोर। एक फॉर्मूला याद रखिए, sine inverse x plus cos inverse x, theta दोनों का समान है, तो sine inverse x plus cos inverse x का मान पाई बाय टू। ठीक सोचे थे, पाई बाय टू ही सोचे थे, हम जानते हैं, आप लोग बुधियार हैं। चार दो का लघुत्तम चार, आप इसका भिन्न का जोड़ कर ना दीजिए, दो दूनी चार, ठीक है, तो टू पाई और प्लस पाई तो बन गया ये थ्री पाई बाय फोर, तो ये बन गया आपको आंसर, समझे। तो कुछ होता इसमें तो आप लोग आसानी से ऐसा सा सवाल आसानी से बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर अठारह आते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन बड़ा सुंदर क्वेश्चन है। और क्वेश्चन देखिए रूप इसका, साइन और कोष्ट में है कोट इनवर्स एक्स, इसका मान बताना है। साइन और कोष्ट में है कॉट इनवर्स एक्स। देखिए इसका संस्कार पहले हम ठीक करेंगे। देखिए इसका संस्कार बदलना है इसके अनुसार से, कॉट का संस्कार बदलना है बाहर में जो बैठा हुआ है दरवाजे पर उसके अनुसार से। तो कॉट के दरवाजे पर कौन बैठल है, साइन, तो कॉट को बदलना है साइन के रूप में। देखिए इसके नीचे में कुछ है तो एक है, तो देखिए आप लोग तो विद्वान आदमी है, इतना बराबर कॉट इनवर्स एक्स बराबर थीटा मान लीजिए, मान लिए। अब ये कॉट इनवर्स इधर जाएगा तो बन गया कॉट थीटा, कॉट थीटा हो गया एक्स, और नीचे में कुछ होते एक। और कॉट थीटा का फॉर्मूला होता है दोस्तों बी बटे पी, कॉट थीटा फॉर्मूला क्या होता है, बी बटे पी। एच निकालेंगे तो एच होगा root under P square plus B square, यानी वन प्लस एक्स स्क्वायर, इसका स्क्वायर प्लस स्क्वायर कीजिएगा ना तो वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब हम बोले हैं आपको कि कॉट का रूप बदलना है इसके दरवाजे पर जो बैठा उसके अनुसार से, तो कॉट के दरवाजे पर बैठा है साइन, तो इसको बनाइए साइन। साइन थीटा होता है पी बाय एच, तो पी कितना हो तो एक, आ एच कितना, तो एच है ये root under one plus x square, समझे। अब देखिए ये जो देख रहे हैं आप इधर साइन, इसको इधर ले आइए, या थीटा बराबर ये कहिएगा कि साइन इनवर्स और one by root one plus x square होगा। और थीटा माने थे किसको, इसी के माने थे, तो थीटा है क्या, तो कॉट इनवर्स एक्स, यानी कॉट इनवर्स एक्स के बदला में हम साइन के रूप में अगर लिखे तो ऐसा मान को लिख सकते हैं, क्योंकि कॉट को बदल दिए साइन में। देखिए कैसे, कॉट इनवर्स एक्स और थीटा माने, और कॉट इनवर्स इधर आया तो कॉट थीटा बराबर क्या हुआ एक्स, और नीचे में कुछ हो तो वन, बी बटे पी, एच निकाले, एच का फॉर्मूला क्या, तो root under P square plus B square, इसका स्क्वायर प्लस स्क्वायर कर दीजिए। साइन थीटा होता है पी बाय एच, यानी वन बाय ये, हमको निकालना थीटा, तो थीटा बराबर ये साइन उठ के इधर आएगा, और थीटा बराबर इधर देख लीजिए क्या है, तो कॉट इनवर्स एक्स, यानी आप कह सकते हैं कॉट इनवर्स एक्स जो है वो ओरिजिनल में साइन में लिखिएगा तो वो one by root one plus x square है। तो अब देखिए बेड़ा पार लग गया अपना सबका।
साइन तो है ये है, और कॉट इनवर्स एक्स मतलब ये हुआ क्या, तो sine inverse one by root one plus x square. अब ये साइन ये साइन इनवर्स जाएगा हवा पीने, क्योंकि साइन साइन इनवर्स एक्स होता है एक्स, तो एक्स की जगह जो बैठा उस पहलवान को लिखिए, क्या लिखिएगा, तो one by root one plus x square हुआ। इसे इज्जत से लिखिएगा तो थोड़ा सा आप ऐसे भी लिख सकते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर होल के पावर माइनस एक बटा दो। अब ये नहीं कहिएगा सर जी कैसे, देखिए रूट का मतलब होता है पावर हाफ, रूट का मतलब पावर हाफ होता है, जान जाइए, रूट का मतलब पावर हाफ, नीचे में है उसको ऊपर लिखेंगे तो पावर माइनस एक बटा दो, तो इस प्रकार से भी आंसर लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं उन्नीस नंबर। देखिए दोस्तों tan inverse root three, tan inverse root three और घाटा सेक इनवर्स माइनस दो, इसका मान निकालना है। कुछ नहीं है, बस देखिए कैसे हम इसको चिथड़ा करते हैं और आप लोग भी बना पाइएगा। टेन इनवर्स रूट थ्री लिख दीजिए और घाटा सेक इनवर्स माइनस एक्स का फॉर्मूला आपको तो याद ही होगा। सेक इनवर्स माइनस एक्स होता है पाई घटा सेक इनवर्स एक्स, तो यहाँ देखिए सेक इनवर्स माइनस टू है, जिसको क्या लिखिएगा, पाई घटा सेक इनवर्स टू। बस अब मान बैठाइए, टेन कितना डिग्री रूट थ्री, तो कहिएगा सर जी टेन जो होता है ना साठ डिग्री होता है रूट थ्री, और घटा पाई घटा और सेक कितना डिग्री टू, तो सेक साठ डिग्री होता है टू, समझे, सेक साठ डिग्री क्या होता है टू होता है। बस पाई बाय थ्री आ घटा थ्री पाई में से एक पाई गया हुआ टू पाई बाय थ्री, बिन का घटा कीजिएगा ना तो पाई बाय थ्री में से टू पाई बाय थ्री घटाएगा तो माइनस पाई बाय थ्री। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग को एक ठो ये तो आज ये यहाँ तक ही रहने देते हैं, कल फिर आपको हम बता देंगे, और कल से होगा तो कुछ कुछ यानी दस पंद्रह या बीस होते होते एक ठो और बना देते, बीस हो ये जगह बनाइए देते हैं, नहीं तो आप लोग कहिएगा सर जी बीस क्वेश्चन कम से कम होना चाहिए, तो चलो बीस एक, एक और हो जाए। चलिए एक और देख लेते हैं दोस्तों, tan inverse minus one plus cos inverse minus one by root two का मान निकालना, कुछ हो नहीं है इसमें। आप जानते हैं कि टेन में जब भी माइनस बाहर निकलता तो जैसा है वैसा निकाल दीजिए, यानी टेन इनवर्स माइनस वन को हम लिख सकते हैं माइनस टेन इनवर्स वन, ठीक है। अब प्लस कॉस में जब भी माइनस बाहर निकलता है तो पाई घटा करके लिखते हैं, तो पाई घटा cos inverse one by root two, ठीक है। अब इसको आसानी से तोड़ लीजिए, तो माइनस टेन कितना डिग्री वन होता है बताइए, तो टेन पैंतालीस डिग्री वन होता है यानी पाई बाय फोर, ठीक है। अब प्लस पाई घटा कॉस कितना डिग्री वन बाय रूट टू होता है तो पाई बाय फोर, पैंतालीस डिग्री। बस अब तो ताथैया ताथैया कर दीजिएगा, नहीं हो गया। है देखिए अब देखिए पाई घटा pi by four pi by four यानी पैंतालीस पैंतालीस हो गया नब्बे, जिसे हम पाई बाय टू लिख सकते हैं। अब पाई मतलब एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में से नब्बे निकालिए तो नब्बे ये ना बचेगा, यानी पाई बाय टू। ठीक है, तो आज आप लोग को हम इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन का कुछ महत्वपूर्ण सवाल बताए। ठीक, इसी प्रकार से आगे क्लास भी लेंगे और कुछ ओरल क्वेश्चन अभी आप लोग को हम फिजिक्स में पूछते हैं और आशा करेंगे कि आप लोग उसका जवाब देंगे। ठीक है, और जवाब देंगे तो हमें खुशी फीलिंग होगा, क्योंकि आप लोग जो हैं अच्छे तैयारी करते हैं, ये बात हमको पता है, और आप लोग इसी प्रकार से तैयारी करें तो हमको खुशी होगी। कुछ क्वेश्चन आप लोग को हम मौखिक पूछ रहे हैं और उसका जवाब आप लोग को देना है ऑप्शन, और आप लोग को मात्र दस ऑब्जेक्टिव हम पूछेंगे और अगर आप लोग सही उसका जवाब देते हैं तो हमें आशा होगा कि हम जो पढ़ाते हैं आप लोग को याद है। ठीक है, तो दस क्वेश्चन objectivequestion physics का भी हम ओरल इसी में पूछते हैं, इसी वीडियो में। आप उसका जवाब हमें कमेंट में बताइएगा कि आपका फिजिक्स दस ऑब्जेक्टिव में कितने सही हुए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक है दोस्तों, पहला नंबर क्वेश्चन, एक संकेत हम बना रहे हैं दोस्तों, एक संकेत इस प्रकार से बना हुआ है, ये संकेत है, आप ध्यान से देखिए और इस संकेत का नाम हमें बताइए कि इस संकेत का नाम क्या है। यहाँ ए है, यहाँ बी है और यहाँ वाई बराबर दोस्तों ए और डॉट बी है, वाई बराबर ए डॉट। अब दोस्तों इस संकेत का नाम आप बोलिए, हम आपको, आप वीडियो पॉज कर लीजिए और सोच लीजिए, हम आपको दे रहे हैं ऑप्शन। पहला ऑप्शन है और गेट और दूसरा ऑप्शन दे रहे हैं एंड गेट। दोस्तों अगर आप लोग सोच लिए हैं तो हमें बहुत ही प्रसन्नता हो रही है कि आप लोग तैयारी सही में कर रहे हैं और हम आप लोग के लिए दुआ करते हैं कि आप लोग का लक्ष्य हासिल हो, आप लोग बड़े-बड़े मुकाम हासिल करें। ठीक है, तो ये जो आपको दिया हुआ है दोस्तों, पहला ऑप्शन है और गेट और दूसरा ऑप्शन है एंड गेट। तो इसका सही जो है आंसर वो है आपको एंड गेट। ठीक है, अगर आप एंड गेट सोचे हैं तो हंड्रेड परसेंट सही है। दूसरा, अगर आपको ये संकेत देंगे और इसमें ऑप्शन नहीं देंगे दोस्तों और आपको बताना है, ठीक है, इस प्रकार का अगर रहेगा, इस प्रकार का अगर डायग्राम बना रहेगा यहाँ ए है और यहाँ बी है और ये आपको रहा y और यहाँ है y बराबर ए प्लस बी दिया भी रहेगा या y सिर्फ रहेगा। तो आप बता सकते हैं कि ये जो संकेत है ये किसका संकेत है। सही बात सोचे दोस्तों, अगर आप लोग और गेट सोचे हैं तो हंड्रेड परसेंट सही है और गेट। दोस्तों ये सब क्वेश्चन आता है एग्जाम में, दिमाग में रखना है। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों आप लोग को दिमाग में अगर जितना अच्छा रहेगा, कंसेप्ट क्लियर रहेगा, तो उतना ही आप लोग को बेहद फायदा फायदेमंद होगा। देखिए आपको क्वेश्चन पूछते हैं विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल जिसे हम ई एम एफ कहते हैं, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। विद्युत वाहक बल का बीमीय सूत्र पूछ दिए। तो दोस्तों विद्युत वाहक बल का बीमीय सूत्र अगर पूछते हैं तो उसे हम लोग ई कहते हैं। ई बराबर फॉर्मूला था W by Q naught. E बराबर फॉर्मूला क्या था, डब्ल्यू बाय क्यू नोट, ठीक है। और डब्ल्यू का बीमीय सूत्र आप लोग को याद होगा, क्या होता है, एम एल का स्क्वायर और टी का पावर माइनस टू। और क्यू क्या चीज, आवेश, आवेश का I T लिखें या ए टी लिखें, दोनों ही बराबर है, दोनों चलता है। ऑप्शन में जैसा रहेगा उस हिसाब से लिख लीजिएगा। ये जब ऊपर जाएगा तो हम लिखेंगे एम एल स्क्वायर और टी के बाद माइनस दो में से एक घटाओ, टी के पावर माइनस तीन और आई पावर माइनस वन। ये आपको विद्युत वाहक बल का बीमीय सूत्र हो गया। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चार आते हैं। ये भी क्वेश्चन अच्छा है, आप लोग बता सकते हैं समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी होती है। अगर आप लोग बोले सही बोले होंगे तो ईश्वर की कृपा से आपको बहुत ही सुपर मार्क्स आएगा। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या दोस्तों अगर आप लोग को याद है, हम कई बार पूछे हैं वक्रता त्रिज्या कितनी होती है, तो अगर आपको याद है तो गारंटी कहते हैं आप टॉप कीजिएगा। समतल दर्पण वक्रता त्रिज्या कितनी होती है दोस्तों, अगर आप लोग सोचे हैं अनंत तो हंड्रेड परसेंट सही है। क्वेश्चन नंबर फाइव आते हैं दोस्तों, मानव नेत्र की विभेदन क्षमता कितनी होती है। याद होगा आप लोग को, कई बार हम पूछे हैं मानव नेत्र की विभेदन क्षमता कितनी होती है। विभेदन क्षमता मतलब हुआ कि कोई भी चीज में अंतर करना, वो अलग अलग है कि नहीं, कितना देर हमको देखना पड़ता है। मानव नेत्र की विभेदन क्षमता क्या होती है। ठीक है दोस्तों, और ये आप लोग को अगर याद है तो हंड्रेड परसेंट आप लोग टैलेंटेड हैं। एक मिनट इसका सही आंसर है, एक मिनट। ये मिनट का सिंबल है, आप लोग तो जानबे करते होंगे, एक मिनट। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए दोस्तों, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
और ध्यान से देखना है, आप लोग बहुत ही टैलेंटेड हैं, हमें मालूम है। म्यू नोट आप लोग जानते हैं म्यू नोट क्या चीज़ होता है, निर्वात की चुंबकशीलता होती है। और म्यू नोट का बीमीय सूत्र अगर याद है तो बहुत ही सुंदर दोस्तों, बहुत ही सुंदर आपका फिजिक्स है। म्यू नोट का बीमीय सूत्र कितना होता है दोस्तों, आप लोग पहले म्यू नोट का मात्रक अगर याद है तो सबसे सुपर न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर होता है इसका मात्रक, न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर। और सब मात्रक होता है लेकिन सबसे सुपर आपको इसीलिए ये याद रखना अच्छा रहेगा क्योंकि इससे बीमीय सूत्र आसानी से निकल जाएगा। तो म्यू नोट का मात्रक होता है न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर। अब इससे हम लोग बीमा इसका निकाल लेते हैं। तो बोलिए न्यूटन यानी बल, और बल का बीमीय सूत्र होता है एम एल टी का पावर माइनस टू। बल का क्या होता है एम एल टी का पावर माइनस टू। और ये है आपको धारा, धारा के लिए आई या ए यूज कर सकते हैं, तो आई ही दीजिए, आई स्क्वायर या ए भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो एम एल टी का पावर माइनस टू और आई का पावर माइनस टू, ये आपको हो गया म्यू नोट का बीमीय सूत्र, दिमाग में रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन आते हैं, व्हीट स्टोन ब्रिज आप लोग को पढ़ाए हैं व्हीट स्टोन ब्रिज, और व्हीट स्टोन ब्रिज से क्या मापा जाता है? Wheatstone bridge, Wheatstone bridge ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए भी इंपॉर्टेंट है और आप लोग को हम लॉन्ग क्वेश्चन भी बताए हैं, आप लोग को इस पर हम वीडियो दे चुके हैं, आप देखें प्लेलिस्ट में जाकर के, ठीक है। व्हीटस्टोन ब्रिज का, सॉरी व्हीटस्टोन ब्रिज से क्या मापा जाता है, क्या मापा जाता है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग बता रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका मजबूत है दोस्तों, फिजिक्स आपका स्ट्रांग है, इसीलिए आपको मेमोरी में बैठा हुआ है। व्हीटस्टोन ब्रिज से मापा जाता है उच्च और निम्न प्रतिरोध, चाहे वो प्रतिरोध उच्च हो या निम्न हो, उच्च या निम्न प्रतिरोध व्हीटस्टोन ब्रिज मापता है, निम्न प्रतिरोध, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एट आते हैं, अगर आप लोग को ये भी जानकारी है तो सबसे अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर एट आते हैं दोस्तों, ये देखिए क्वेश्चन कितना सुंदर है। वांडीग्राफ जनरेटर, वांडीग्राफ जनित्र या जनरेटर उत्पन्न करता है, उत्पन्न करता है दोस्तों। वांडीग्राफ जनरेटर एक मशीन है जो कि उत्पन्न करता है दस लाख वोल्ट से भी ऊंचा विभवांतर, ठीक है, विभवांतर उत्पन्न करता है, याद रखिएगा कितना विभवांतर, तो दस लाख या उससे भी अधिक वोल्ट का विभवांतर उत्पन्न करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन आइए दोस्तों, मात्र दो क्वेश्चन और पूछेंगे और आप लोगों को कितना मार्क्स आया हमें कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन आते हैं दोस्तों, आप लोग के लिए सबसे सुपर क्वेश्चन, और ध्यान से देखिएगा, न्यूट्रॉन का आविष्कार किसने किया था दोस्तों?
न्यूट्रॉन का आविष्कार, न्यूट्रॉन का खोज होगा, सॉरी खोज, आविष्कार और खोज में अंतर है। देखिए जो चीज़ मिलता है, जो पहले से था उसे खोजा गया तो उसे खोज कहते हैं, ठीक है। और जिसे बनाया जाता है, जैसे वान डी ग्राफ जनरेटर का निर्माण किया गया, ठीक है, ये पहले नहीं था, और जैसे मोबाइल पहले नहीं था उसे बनाया गया तो उसका निर्माण हुआ। और ये अगर प्रकृति में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन था तो उसका खोज हुआ। तो न्यूट्रॉन का खोज किसने किया था? तो इसका सही आंसर अगर आप लोग जानते हैं तो सबसे सुपर जेम्स चैडविक क्या था, जेम्स चैडविक, ठीक है, जेम्स चैडविक करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर टेन आते हैं दोस्तों, और लास्ट क्वेश्चन है, ध्यान से देखें। अल्फा कण होता है दोस्तों, अल्फा कण तो धनावेशित कण होता है, लेकिन ये किस प्रकार का कण, तो कैसा टाइप का होता है? तो अल्फा कण होता है किस टाइप का होता है? तो इसका सही आंसर है हीलियम नाभिक जैसा। अल्फा कण किस प्रकार से होता है? तो अल्फा कण होता है हीलियम नाभिक जैसा। तो दस क्वेश्चन हम पूछे, कितना नंबर आया कमेंट में जरूर बताएंगे। ओके दोस्तों, जय हिंद।